हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Justforcode। दोस्तों आ गया हूं आप लोग के लिए एक और अमेजिंग चैप्टर लेके JavaScript से, यानी कि JavaScript का ये पार्ट है। तो ये आपका चैप्टर सिक्स है, मैंने जो है डेस्कटॉप पे सेव कर लिया है। इसको कंट्रोल ओ करेंगे और नॉर्मल तरीके से जो आप डेली करते हैं वो उतना कर लेंगे। उसके बाद आपको कंट्रोल ओ करना है और ओपन विद गूगल क्रोम कर लेना है। तो देखिए डेस्कटॉप पे मैंने सेव किया है, यहाँ पर नाम हमारे पेज का क्या है, ये देखिए हमारा जो पेज है ये वाला है, इसको ओपन कर लेंगे। तो ओपन विद गूगल क्रोम मैं कर रहा हूँ इस तरीके से। यहाँ पर देखिए हमारा ब्राउजर में मैंने नॉर्मल तरीके से यहाँ पर Justforcode लिखा है, यहाँ पर वो आ रहा है, प्रिंट हो रहा है। तो आज हमें क्या पढ़ना है, आज हमें सेलेक्टर पढ़ना है दोस्तों। सेलेक्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सेलेक्टर का बहुत बड़ा रोल होता है project बिल्ड करने में। तो आपको सेलेक्टर समझ में आना चाहिए। अगर आप सेलेक्टर समझ गए तो ये समझिए कि आप कुछ बहुत बहुत हद तक JavaScript में चीज़ें मतलब कर लेंगे, क्योंकि सेलेक्टर के थ्रू ही आप JavaScript की चीज़ों को सेलेक्ट करते हो। सॉरी, सेलेक्टर सेलेक्टर के थ्रू ही आप html का जो कंटेंट होता है उसको सेलेक्ट करके उस पर कुछ भी एक्शन परफॉर्म कर सकते हो। तो वो सेलेक्टर ही है जिससे पॉसिबल है कि आप सेलेक्ट करके html के कंटेंट को और JavaScript में कुछ भी एक्शन परफॉर्म करिए, उसमें css अप्लाई करिए या उसमें और भी कुछ एक्शन परफॉर्म करिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्टर को समझना है। तो सेलेक्टर कई तरीके से होता है, JavaScript में बहुत सारे मल्टीपल सेलेक्टर हैं, लेकिन आपको यहाँ पर नोट्स में जो है लिमिटेड सेलेक्टर लिखेंगे होंगे। तो नोट्स आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से डाउनलोड करेंगे। टास्क भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करके वहाँ से बना के भेजना है, ठीक है। और जो इंस्ट्रक्शन लिखा होगा टास्क उसको पहले पढ़ लेके, रीड भी लिखा होगा तो रीड भी को पहले ओपन करेंगे और देखेंगे कि क्या इंस्ट्रक्शन है टास्क बनाने से पहले, उसको पढ़ना है आप लोग को, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर काम करना है। तो सबसे पहले हमें JavaScript का काम करने के लिए स्क्रिप्ट टैग को इनेबल करना होगा। सिलेक्टेड पढ़ना है इसलिए हम लोग स्क्रिप्ट टैग को इनेबल करेंगे और JavaScript में सिलेक्टर क्या होता है वो समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर आईडी हमने समझा था कि आईडी जो सिलेक्टर है उससे क्या होता है, आईडी जैसे मैंने रिजल्ट दिया यहाँ पर आईडी, और यहाँ पर क्या करेंगे एक लेट वेरिएबल बनाते थे, चलो एच वन के नाम से ही बना लेते हैं इस तरीके से। और यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग document dot get element by ID का करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर sorry document by get element by ID, और यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे रिजल्ट। रिजल्ट लिखने का मतलब क्या हुआ कि आपका ये भी सिलेक्टर है, get element by ID selector है। तो ये कौन डिफाइन करता है कि यहाँ पर क्या लिखा जाएगा। जैसे यहाँ पर बाई आईडी लिखा हुआ है तो यहाँ पर आप आईडी देंगे कोई भी। और यहाँ पर देखिए एक और चीज़, एलिमेंट लिखा हुआ है, एलिमेंट्स नहीं लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पर एस नहीं लगा हुआ है, यहाँ पर सिर्फ एलिमेंट है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये सिर्फ एक बार में एक ही चीज़ को सेलेक्ट कर पाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर मल्टीपल आईडी भी होते तो मल्टीपल आईडी दी नहीं जाती है, ये गलत है, कभी भी मल्टीपल आईडी नहीं, नहीं दिया जाता है। मल्टीपल क्लास होता है उसको दे सकते हैं आप, यानी कि यहाँ पर इस तरीके से मल्टीपल क्लास होता, सॉरी कंट्रोल जेड करेंगे इस तरीके से, और मल्टीपल क्लास अगर हमें देना होता इस तरीके से जाते और इस तरीके से मल्टीपल क्लास दे देते, ठीक है। कंट्रोल जेड करेंगे तो इसका जो सेलेक्टर होगा वो भी चेंज हो जाएगा अगर आपने क्लास दिया तो। अभी आपको समझाऊंगा इस चीज़ को मैं, पहले तो यहाँ पर मैं हटा देता हूँ सब कुछ, यहाँ से मैंने हटाया, सिर्फ एक ही रहेगा। तो यहाँ पर देखिए एलिमेंट्स नहीं है, एलिमेंट है और बाई आईडी, यानी कि ये कौन डिफाइन कर रहा है, यहाँ पर क्या लिखना है, यहाँ पर क्या लिखना है, ये कैसे आप सोचेंगे, ये इसको देख के देखेंगे कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। जैसे get element by class name होता तो यहाँ पर कोई क्लास का नाम देना होता, यहाँ पर गेट एलिमेंट बाई आईडी है तो यहाँ पर किसी आईडी का नाम देना है, उसको कंसोल डॉट लॉग में प्रिंट करेंगे। तो कंसोल का यूज करिए और डॉट लॉग यहाँ पर आपको क्या प्रिंट करना है, एच वन, यानी कि जो आपका एच वन है उसको यहाँ पर प्रिंट कर देंगे।
रिलोड करेंगे इस तरीके से टेस्टिंग के लिए इंस्पेक्ट करके और कंसोल में जाएँगे तो देखिए यहाँ पर आपका जो एच वन है वो प्रिंट हो गया, ठीक है। मैं चाहता हूँ किसी बटन पे क्लिक करने पर प्रिंट हो तो एक बटन बना लेंगे इस तरीके से क्लिक मी के नाम से। इस तरीके से मैंने यहाँ पर बनाया क्लिक मी और यहाँ पर एक्सक्लेमेशन का सिंबल दूंगा। उसके बाद क्या करूंगा मैं, कंसोल, अब इस फंक्शन को, इसको हमें फंक्शन के साथ कॉल करना होगा तो एक फंक्शन बनाएंगे जरा डेमो के नाम से इस तरीके से। और यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, कंसोल डॉट लॉग का यूज करेंगे और एच वन को प्रिंट कर देंगे, यानी कि जो एच वन था हमारा उसको प्रिंट कर देंगे। अभी भी वैसे रिजल्ट मिलेगा जैसे पहले मिल रहा था। तो पहले कब रिजल्ट मिल रहा था, अभी हम रिलोड करेंगे तो रिजल्ट नहीं मिलेगा। अब हमें क्लिक करने के बाद रिजल्ट मिलेगा, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे इस तरीके से, रिजल्ट मिलना चाहिए, नहीं मिल रहा तो क्यों नहीं मिल रहा है वो देखिए जरा। फंक्शन हमने बनाया बट कहीं पर भी कॉल नहीं किया, तो कॉल करने के लिए यहाँ पर जाएंगे और ऑन क्लिक इवेंट पे इसको कॉल कर लेंगे। तो डेमो नाम का जो फंक्शन है उसको हमने ऑन क्लिक कॉल कर लिया। अब क्या होगा, जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर हमारे रिजल्ट मिल जाएगा। ये देखिए क्लिक करने के बाद हमें रिजल्ट मिला, फिर से यहाँ पर रिलोड करेंगे, क्लिक करेंगे यहाँ पर रिजल्ट मिलेगा। तो यहाँ पर क्या है, एच एक एच वन आया। अब सपोज करो मल्टीपल एच वन होता, यहाँ पर अगर दस एच वन होता तो क्या आप आईडी से इसको सेलेक्ट कर सकते थे? इसको नहीं सेलेक्ट कर पाते आप आईडी से, ठीक है। अब अगर यहाँ पर दस एच वन है तो उसके लिए दूसरा टैग आपको यूज करना है। अब यहाँ पर देखेंगे एक और चीज कॉमन, कॉमन देखेंगे कि सभी एच वन ही है। यहाँ पर एच वन, ये भी एच वन, ये भी, ये भी एच वन है, ये भी एच वन है, ये भी एच वन है और ये भी एच वन है। तो आपको यहाँ पर दूसरा सेलेक्टर यूज करना होगा। कौन सा सेलेक्टर है वो, यहाँ पर एक कांस्टेंट बनाया जा रहा है एच वन के नाम से, ठीक है। तो एच वन के नाम से मैंने कांस्टेंट बनाया और यहाँ पर कांस्टेंट या वेरिएबल किसी भी चीज़ का आप यूज कर सकते हैं, जैसे मैंने लेट कीवर्ड के साथ यूज किया। और यहाँ पर क्या करेंगे, डॉक्यूमेंट के अंदर से, डॉक्यूमेंट का मतलब क्या होता है सबसे पहले वो समझिए। डॉक्यूमेंट आपका एक कीवर्ड है, डॉक्यूमेंट ये दिखाता है कि आपको चीज़ें को, चीज़ों को कहाँ से सेलेक्ट करना है। डॉक्यूमेंट मतलब ये पूरा पेज, देखिए मैंने दो तीन चार बार पेस्ट किया, इसकी वजह से यहाँ पर लिख रहा है। तो डॉक्यूमेंट का मतलब क्या हुआ, यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो पेज है ये आपका डॉक्यूमेंट है, इसी को डॉक्यूमेंट बोलते हैं। अब इसी के अंदर से कुछ भी सेलेक्ट करना है आपको तो डॉक्यूमेंट कीवर्ड के बाद यहाँ पर डॉट ऑपरेटर का यूज करना है, इसके साथ अपने फंक्शन या मेथड या कीवर्ड को आपको यहाँ पर कॉल करना है। तो get element by tag name, get element by tag name यहाँ पर मैंने यूज किया। अब यहाँ पर नोटिस करिए, यहाँ पर लास्ट में क्या लिखा हुआ है, बाई टैग नेम, यानी कि बाई टैग नेम, तो यहाँ पर किसी टैग का नाम देना होगा, ये जस्टिफाई कर रहा है। और यहाँ पर देखिए क्या लगा हुआ है, एलिमेंट नहीं लिखा हुआ, यहाँ पर लिखा हुआ एलिमेंट्स, एलिमेंट्स लिखा हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, ये मल्टीपल एलिमेंट को एक बार सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आपको अब अगर ऐसी सिचुएशन है कि मल्टीपल एलिमेंट यानी कि सेम, अब यहाँ पर आईडी जो है सभी में दे नहीं सकते आप, यानी कि जो सेम आईडी है वो सब में नहीं दे सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पर इसको हटा देंगे, एक ही में किसी में आईडी होगा या यहाँ से भी हटा दीजिए, कोई इशू नहीं होगा, तो मुझे यहाँ से भी हटा देना चाहिए, इसलिए मैंने हटा दिया। अब यहाँ पर मल्टीपल यानी कि सेम टैग है तो आपको यहाँ पर क्या देना है, टैग नेम देना है, यानी कि टैग नेम का मतलब क्या हुआ, जो आपके टैग का नाम है वो एच वन, यहाँ पर मैंने दिया। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए यहाँ पर मैंने रिलोड किया, इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाएंगे और देखेंगे कि क्या रिजल्ट आ रहा है। कुछ नहीं आ रहा तो क्लिक करिए बटन पे, मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर लिखा है H T M L collection. H T M L collection का मतलब क्या हुआ कि H T M L collection, H T M L H T M L का कोई कलेक्शन है इसके अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए zero one two three four five इस तरीके से डेटा है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको इंडेक्सिंग नंबर के थ्रू, यानी कि देखिए एरे के अंदर आया सारा एच वन, ठीक है। तो एरे के अंदर क्यों आ रहा है, क्योंकि आप मल्टीपल चीजों को एक साथ सेलेक्ट कर रहे हो। अब यहाँ पर सिंगल एच वन भी होता, यानी कि एक ही एच वन होता अगर, और यहाँ पर get element by tag name का यूज करते तभी ये एरे के अंदर ही असेंबल होकर आता। रिलोड करिए और यहाँ पर क्लिक करिए, देखिए अभी भी ये एरे के अंदर ही असेंबल हुआ। यहाँ पर देखिए एरे का सिंबल है ना, तो ये एरे के अंदर असेंबल हुआ। इसका लेंथ क्या है? एच वन यानी कि ज़ीरो और यहाँ पर लेंथ क्या है इसकी वन तो एरे में एक डेटा है, इसलिए लेंथ क्या हुआ? वन और इसका इंडेक्सिंग नंबर क्या है? ज़ीरो ठीक है तो अब अगर आपको इसमें कोई भी एक्शन परफॉर्म करना है, जैसे कुछ डेटा डालना है तो एच वन का यूज़ करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर ज़ीरो इंडेक्सिंग नंबर देना आपको। इंडेक्सिंग नंबर के साथ देना आप यहाँ पर अगर INNERHTML डायरेक्ट इसे लिखोगे तो एरर प्रोड्यूस करेगा। हो सकता है आपको यहाँ पर इसे देखेंगे एक बार लिख के, और यहाँ पर लिख देंगे हम लोग, यहाँ पर आलोक कुमार लिख देता हूँ मैं, ठीक है तो आलोक कुमार और यहाँ पर टर्मिनेट करेंगे। उसके बाद देखिए रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे, मैंने रिलोड किया, क्लिक करने पे यहाँ पर कुछ चेंजेस होना चाहिए, देखिए बट चेंज नहीं हुआ और ना ही कोई आपको एरर मिला। तो सभी केस में आपको कंसोल में एरर भी नहीं मिलता है, ठीक है तो इसको कोड को देखना होगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि आपका सेलेक्टर कैसा यूज़ है तो सेलेक्टर आपका ऐसा यूज़ है जिसमें एरे रिटर्न आ रहा है। तो अगर एरे रिटर्न आ रहा है तो यहाँ पर एरे को फॉलो करेंगे और ज़ीरो इंडेक्स को एक्सेस करेंगे इस तरीके से, तब जाके डेटा असाइन होगा। तो INNERHTML का मैंने फिर से यूज़ किया, रिलोड करके यहाँ पर क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पर आ गया आलोक कुमार, इस से आलोक कुमार आ गया। यहाँ पर इस से क्लिक करेंगे तो आलोक कुमार आ गया। अब यहाँ पर सिंगल डेटा था तभी हमें एरे बनाना पड़ा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो सिलेक्टर है वो आपका एरे का सिलेक्टर है, इसलिए आपको एरे को फॉलो करके आपको इंडेक्सिंग नंबर पास करना होगा। अब यहाँ पर सपोज़ करो मल्टीपल एच वन होता है इस तरीके से, चार एच वन मैंने बना लिए और यहाँ पर आकर रिलोड करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ऊपर वाले में चेंज हुआ। अगर आपको दूसरे वाले में कुछ भी चेंजेस करना है, अभी एक बार कंसोल डॉट लॉग में देख लेते हैं कि हमारा जो एच वन है वो कैसे आ रहा है। कंसोल डॉट लॉग करिए इस तरीके से और यहाँ पर जो एच वन है उसको प्रिंट करिए, ठीक है। मैंने एच वन को प्रिंट किया, रिलोड करेंगे, <clears throat> क्लिक करेंगे, कंसोल पे डेटा आया। देखिए जीरो इंडेक्स पे ये वाला एच वन है, वन इंडेक्स पे ये वाला एच वन है, टू इंडेक्स पे ये वाला। देखिए जिस जैसे यहाँ पर हाईलाइट होगा ना तो यहाँ पर आपको हाईलाइट होता दिखेगा, ये देखिए ना, इस पर हाईलाइट करेंगे तो ये आपका थ्री इंडेक्स पे लेंथ कितना है इसका फोर और डेटा इसमें कितना है चार, ठीक है। और देखिए जीरो से आप काउंट करेंगे तो यहाँ पर लास्ट में इंडेक्सिंग नंबर जो आएगा वो थ्री आएगा, क्योंकि जो एरे होता है वो जीरो से स्टार्ट होता है। तो एरे का एक कॉन्सेप्ट आएगा, उसको आपको वहाँ पर समझाया जाएगा, ठीक है। आप सपोज करो आपको दूसरे वाले में कुछ चेंज करना होता है, यानी कि जो दूसरा वाला है इसमें कुछ चेंज करना है तो क्या करेंगे यहाँ पर, यानी कि दूसरे वाले में कुछ भी आपको चेंज करना है तो एच वन का यूज करिए इस तरीके से, और इंडेक्सिंग नंबर वन दीजिए या टू, या यहाँ पर वन देंगे डॉट INNERHTML या इनर टेक्स्ट का यूज करेंगे इस तरीके से, और यहाँ पर डेटा लिख देंगे। तो मैंने लिखा यहाँ पर अहद, इस तरीके से मैंने लिख दिया। मैंने यहाँ पर लिख दिया, आ, मैं कुछ और लिख देता हूँ, जैसे मैंने लिख दिया यहाँ पर अनूप कुमार, ठीक है। तो मैंने अनूप कुमार इस तरीके से लिखा और यहाँ पर टर्मिनेट करूंगा। अब क्या होगा, जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर, जैसे आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, मैंने रिलोड करके यहाँ पर क्लिक किया इस तरीके से, देखिए अनूप कुमार यहाँ पर आ गया इस तरीके से, और यहाँ पर आलोक कुमार आ गया, ठीक है। इसमें कुछ चेंजेस करना होता तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इंडेक्सिंग नंबर कौन सा फॉलो करते हैं, थ्री, यानी कि इंडेक्सिंग सॉरी टू फॉलो करते हैं, और यहाँ पर लिख देते हैं, मतलब यहाँ पर लिखते हैं कुछ और लिख देते हैं, जैसे मैंने लिख दिया मतलब मोनू, मोनू कुमार, इस तरीके से मैंने मोनू कुमार लिखा और रिलोड करके क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मोनू कुमार इस तरीके से आ जाएगा। तो तीनों जब भी आप इस तरीके से सेलेक्टर यूज करेंगे तो कभी भी जिसमें एलिमेंट्स लगा होगा, यहाँ पर एलिमेंट्स जिसमें लगा होगा वो आपको कभी भी एरे ही रिटर्न करेगा। अब चाहे यहाँ पर एक चीज सेलेक्ट हो चाहे मल्टीपल चीज आप रखो, यानी कि एक ही एच वन होता तभी वो एरे रिटर्न करता और उसको एरे के इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करके डेटा लिखना होता। अगर आपके पास मल्टीपल एच वन होता तभी वो एरे रिटर्न करेगा। तो ये डिपेंड किस पे करता है, यहाँ पर देखिए गेट एलिमेंट्स जो लिखा हुआ एलिमेंट्स एस लगा होगा तो इसका मतलब क्या हुआ, वो मल्टीपल चीज़ों को एक साथ सेलेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो जब टैग होगा यानी कि सेम टैग होगा तब आपको इसका यूज करना है। अच्छा यहाँ पर देखिए इनर टेक्स्ट का यूज किया हमने, हम चाहें तो इसको कंट्रोल एक्स कर लें और एक बटन बनाना चाह रहा हूँ अगर मैं यहाँ पर, तो मैंने बटन इस तरह से डिफाइन किया बटन, ठीक है। यहाँ पर मैंने बटन डिफाइन किया और यहाँ पर मैं बटन को स्टार्ट कर लूंगा, यानी कि जो बटन है उसको स्टार्ट करूंगा, इसके बीच में मैं लिख रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए जो बटन है वो आपका एज इट इज आ गया। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पर इनर टेक्स्ट का यूज किया है। हमें यहाँ पर क्या यूज करना पड़ेगा, innerHTML, यानी कि अगर हम innerHTML का यूज करें तो ये जो बटन है वो एज आ टैग प्रोसेस हो गया, यानी कि ये बटन क्या है, ये जो बटन आपका दिख रहा है ये आपको एज आ टैग प्रोसेस होने यानी प्रोसेस हो जाएगा और ये आपको बटन के रूप में दिखेगा। देखिए रिलोड करके फिर से यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो आपका अनूप कुमार है ये बटन में कन्वर्ट हो गया, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर सिचुएशन ये था कि हमारे पास सेम चीज़ें थी, यानी कि टैग नेम हमारा सेम था, एच वन था। अब यहाँ पर समझो कोई पी होता, कोई एच वन होता, कोई और होता। जैसे मैं यहाँ पर पी ले लेता हूँ, यहाँ पर ऐसे डमी डेटा डाल दे रहा हूँ और यहाँ पर मैं स्पेन ले लेता हूँ इस तरीके से, सॉरी स्पेन टैग है हमारे पास। तो ऐसी सिचुएशन बहुत बार project में आती है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। तो स्पेन, स्पेन ले लेता हूँ इस तरीके से एक, और यहाँ पर मैं डमी डेटा भी डाल रहा हूँ और एक बार और यहाँ पर एक और ले लूँगा स्ट्रॉन्ग टैग, इस तरीके से ले लूँगा स्ट्रॉन्ग टैग, और यहाँ पर मैं डमी डेटा डाल रहा हूँ। और यहाँ पर एक और ले लेते हैं, जरा लेबल को ले लेते हैं सिक्स, तो मैंने लेबल इस तरीके से यूज़ किया, यानी कि लेबल जो है इसका मैंने यूज़ कर लिया। लेबल कैसे लिखते हैं, लेबल इस तरीके से लिखते हैं शायद, हाँ लेबल ये हो गया। फॉर की वैल्यू कुछ नहीं रखेंगे फिलहाल, लेबल में ऐसे मैंने डमी डेटा दिया। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो देखिए ये सारा टैग यहाँ पर दिखेगा इस तरीके से, ठीक है। हमें इसके बाद बी आर लगाना चाहिए स्पेन के बाद और स्ट्रॉन्ग के बाद, क्योंकि ये जो है आपका ब्लॉक लेवल एलिमेंट नहीं होता है। इस तरीके से यहाँ पर बी आर लगाएंगे दो तीन बार ताकि जो है सब ब्रेक हो जाए। रिलोड करेंगे इस तरीके से फिर से, तो यहाँ पर देखिए सारा चीज़ आपको दिखेगा इस तरीके से। यहाँ पर भी एक बार और एक्स्ट्रा बी आर लगाइए और यहाँ पर भी एक बार एक्स्ट्रा बी आर लगाइए ताकि उसके बीच में ज़्यादा गैप आए, ठीक है। रिलोड करेंगे, थोड़ा जूम करता हूँ इस तरीके से, कंट्रोल प्लस करता हूँ इस तरीके से मैंने जूम कर दिया। रिलोड करेंगे तो यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर सिचुएशन क्या है, अब यहाँ पर आप टैग नेम का यूज नहीं कर सकते। जैसे आपको इन चारों को सेलेक्ट करना है एक साथ, यानी कि एच वन को, पी टैग को, स्पेन टैग को, स्ट्रॉन्ग टैग को, लेबल टैग को, अगर आपको चारों को एक साथ सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर आप या तो एच वन को अलग सेलेक्ट करिए, उसके बाद जो है यहाँ पर स्पेन लिखिए, यानी कि सभी के लिए आपको मल्टीपल चीज़ें डिफाइन करना हो। यहाँ पर आप स्ट्रॉन्ग लिखिए इस तरीके से, तो आपको सभी चीज़ों के लिए अलग अलग चीज़ें डिफाइन करनी होगी। लेकिन अगर आप चाहते हो कि एक ही बार में चारों सेलेक्ट हो जाए तो उसके लिए आपको सेलेक्टर चेंज करना होगा, यानी कि जो सेलेक्टर उसको चेंज करना होगा। यहाँ पर देखिए लिखेंगे get element by class name, तो get element by class name. अब यहाँ पर देखिए बाई क्लास नेम, इसका मतलब क्या हुआ, ये क्लास नेम सेलेक्टर ढूंढेगा और उसको सेलेक्ट करेगा। और यहाँ पर देखिए एलिमेंट्स लिखा हुआ है, एलिमेंट्स लिखने का मतलब क्या हुआ कि ये भी मल्टीपल चीज़ों को एक साथ सेलेक्ट कर पाएगा, ठीक है। एलिमेंट्स लिखा हुआ, इसका मतलब क्या हुआ कि मल्टीपल चीज़ों को एक साथ सेलेक्ट करेगा। अब यहाँ पर एच वन लिख रहे हैं तो अभी देखिए अभी अगर हम यहाँ पर आकर रिलोड करें और इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाके देखेंगे क्लिक करके तो क्या मिलेगा आपको, कंसोल में जाइए एरर मिलेगा। देखिए कलेक्शन आया बट यहाँ पर कोई भी यहाँ पर डेटा नहीं आया। लेंथ इसका क्या है, जीरो, यानी कि इसके कलेक्शन में कुछ भी नहीं आ रहा है यहाँ पर। तो इस यहाँ पर कलेक्शन में डेटा क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो आपका टैग नेम है get element by class name इस तरीके से यहाँ पर, और यहाँ पर एच वन आप लिख रहे हैं तो एच वन कोई क्लास नहीं है यहाँ पर। अगर आप यहाँ पर एच वन क्लास दे देंगे तो सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर जाता हूँ, क्लिक कर लेता हूँ सभी में इस तरीके से, और यहाँ पर क्लास नाम का एक मतलब वो सेट करता हूँ और यहाँ पर एच वन लिख दूंगा इस तरीके से। रिलोड करेंगे इस तरीके से यहाँ पर अब क्या होगा, एच वन आपने क्लास लगा दिया तो अब वो सारा चीज़ आ जाएगा। जैसे कि एच वन भी आया, पी टैग भी आया, स्पेन आया, स्ट्रॉन्ग आया, लेबल आया। तो ये ये जो है ये किस केस में एलिजिबल है, जब आपको मल्टीपल क्लासेस एक साथ सेलेक्ट करने होंगे, यानी कि यानी कि सॉरी मल्टीपल टैग एक साथ सेलेक्ट करने होंगे और यहाँ पर आपको बस क्लास नेम सेम रखना है। तो मैं एच वन नहीं रखता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा मीनिंगफुल रख देता हूँ रिजल्ट, इस तरीके से मैंने रखा। और यहाँ पर देखिए इन चीज़ों इन चीज़ों को हटा देता हूँ, सिर्फ मैं कंसोल डॉट लॉग में यहाँ पर एच वन को प्रिंट करूँ। यहाँ पर मैं टैग नाम से एक लेट बनाता हूँ क्योंकि एच वन नहीं आ रहा इस बार, सारा टैग आ रहा है, तो यहाँ पर टैग लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको क्या लिखना होगा, रिजल्ट, ठीक है। तो आपको डायरेक्ट इस से रिजल्ट लिख देना है। तो जब भी क्लास नेम, अब यहाँ पर सिचुएशन क्या थी देखिए, एच वन अलग है, पी टैग अलग है, स्पेन अलग है, स्ट्रॉन्ग टैग अलग है, लेबल अलग है। तो अगर आप टैग नेम से यहाँ पर सेलेक्ट करोगे तो प्रॉब्लम क्या आएगी कि आपको पांच बार टैग नेम लिखना होगा, तो पांचों के लिए अलग अलग डिफाइन करना होगा। लेकिन अगर हम यही चीज़ सभी में सेम क्लास दे दें इस तरीके से, तो जिसमें जिसमें रिजल्ट क्लास लगा होगा वो सब सेलेक्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा। और देखिए एज इट इज यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एज इट इज प्रिंट हुआ, यहाँ पर भी html कलेक्शन आया और यहाँ पर देखिए इस तरीके से डेटा आ रहा है, ठीक है, रिजल्ट। और इंसर्ट करने का जो तरीका होगा, यानी कि जैसे अभी हम इंसर्ट कर रहे थे इंडेक्सिंग नंबर को फॉलो करके, तो टैग का यूज करेंगे इस तरीके से और इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करेंगे इस तरीके से जीरो। तो उसके बाद डॉट innerHTML इसके डिफाइन करेंगे और यहाँ पर आप किसी भी तरह से डेटा लिख सकते हैं। जैसे मैंने लिख दिया आलोक कुमार, इस तरीके से मैंने लिखा। दूसरे में कुछ असाइन करना होगा तो यहाँ पर फिर से टैग नेम टैग को फॉलो करेंगे और यहाँ पर इंडेक्सिंग नंबर वन यूज करेंगे और यहाँ पर बटन बनाना होगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पर क्या करेंगे, बटन टैग का यूज करेंगे इस तरीके से। किसी भी तरह का टैग आप बना सकते हो, चाहे कोई भी टैग हो, बटन ही नहीं, आप किसी भी तरह का टैग बना सकते हो। मैंने बटन बनाया और यहाँ पर मैं लिख दूंगा हेलो यूजर्स, तो हेलो यूजर्स इस तरीके से मैंने लिखा और यहाँ पर आकर रिलोड करके मैं क्लिक करूंगा तो मैंने रिलोड किया, देखिए अब यहाँ पर बटन कैसे बनेगा, ये जो आपका दूसरा वाला टैग है पी टैग, इसी में बटन बनेगा। देखिए यहाँ पर भी देखते रहिए जरा पी टैग को और क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर पी टैग में क्या बना, इस पी टैग को ओपन करिए, यहाँ पर बटन बना हेलो यूजर्स के नाम से और यहाँ पर देखिए यहाँ पर भी आपको दिखेगा वो चीज़ हेलो यूजर्स, ठीक है। रिलोड करेंगे, फिर से क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर बटन बन रहा है, ठीक है। इस तरीके से तो किसी भी तरीका का आप टैग बना सकते हो। जैसे आपको इनपुट फील्ड बनाना है तो इसी को कॉपी करेंगे और मुझे टू इंडेक्स पे इनपुट फील्ड बनाना है तो टू का यूज करेंगे और यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, इनपुट, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ पर हम लोग क्या कर देंगे, इनपुट क्लोज नहीं होता है आपका और ना ही उसमें कुछ लिखा जाता है, तो इनपुट बनाइए बस इस तरीके से और टाइप उसका डिफाइन कर दीजिए। मैंने इसको हटाया और यहाँ टाइप की वैल्यू आप चेंज कर देंगे, टाइप इक्वल टू, आप देखिए यहाँ पर बा, बाहर अगर डुअल कोट है तो टाइप को जो वैल्यू होगी वो सिंगल कोट से लॉक करेंगे, ठीक है। ये भी आपको पढ़ाया जाएगा आगे। तो फिलहाल मैंने यहाँ पर टेक्स्ट कर दिया इस तरीके से, या आप कलर कर देंगे तो कलर वाला इनपुट फील्ड बनेगा, ठीक है। इस तरीके से मैंने टाइप में कलर कर दिया, रिलोड करेंगे, यहाँ क्लिक करेंगे तो देखिए कलर वाला इनपुट फील्ड इस तरीके से बन गया यहाँ पर, ठीक है। अगर यहाँ पर आप फाइल कर देते तो चूज वाला आता, यानी कि जो फाइल चूज करने का ऑप्शन आता है वो वाला बन जाता है। रिलोड करके क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए चूज फाइल वाला है। तो ये सारी चीजें बहुत सारी सिचुएशन में हमें करना पड़ता है। फिलहाल आपको सेलेक्टर समझना है तो क्लास नेम और टैग नेम जब आपको उसका यूज यूज करना होगा तो इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करके यूज करेंगे। लेकिन आपकी सिचुएशन अगर ऐसी है कि यहाँ पर मल्टीपल तरह के डेटा हैं तो उसमें सभी एक सेम जैसा क्लास देंगे और यहाँ पर सभी को एक बार में सेलेक्ट करने के लिए get element by class name का यूज करेंगे और यहाँ पर रिजल्ट को सेलेक्ट करेंगे। यही चीज एक और होता है गेट एलिमेंट बाय नेम।
गेट एलिमेंट बाई नेम, यानी कि नेम के यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर भी देखिए जरा, यहाँ पर क्या लिखा हुआ बाई नेम, तो बाई नेम का मतलब क्या हुआ, बाई क्लास नेम का मतलब क्या हुआ, वो क्लास नेम का एट्रीब्यूट जो है आपका html में लगा होता है ये वाला, उसको सेलेक्ट करता है। यहाँ पर क्या लगा बाई नेम, तो नेम नाम का एट्रीब्यूट होना चाहिए, तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर राइट क्लिक करके चेंज ऑल अकरेंस इस पर क्लिक कर देंगे तो सभी क्लास सेलेक्ट हो जाएंगे। इस बार हटा देंगे और नेम नाम का जो एट्रीब्यूट होता है उसको लगा देंगे। तो ये सब नेम नाम का एट्रीब्यूट है। अब रिजल्ट इसमें लग गया, तो यहाँ पर देखिए यही नेम यहाँ पर आएगा और गेट एलिमेंट्स लिखा हुआ है यहाँ पर। इसका मतलब जो ये जो गेट एलिमेंट्स बाई नेम है ये भी मल्टीपल चीज़ों को एक साथ सेलेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर नेम कीवर्ड के साथ भी आप सेलेक्ट कर सकते हो और यहाँ पर भी टैग आ जाएगा सारा। रिलोड करके टेस्टिंग करेंगे तो अभी भी एज इट इज वैसे ही काम करेगा जैसे पहले काम कर रहा था। तो नेम से सेलेक्ट करिए या क्लास से सेलेक्ट करिए, इन दोनों का सेलेक्ट करने का तरीका सेम ही है। लेकिन टैग नेम से अगर आप सेलेक्ट करते हो तो टैग नेम से क्या होगा, अगर इन पांचों को सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर आपको पांच बार टैग नेम का यूज करना होगा, ठीक है। तो जब भी ऐसी सिचुएशन रहेगी कि मल्टीपल तरह के टैग आप यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं तो आपको क्या करना है, इनको अलग अलग तरीके से सेलेक्ट करना है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर मल्टीपल तरह के अगर टैग हैं तो यहाँ पर क्या करना है, आपको या तो क्लास नेम से सेलेक्ट कर लेना है या तो नेम कीवर्ड के साथ सेलेक्ट कर लेना है। इसी तरीके से और भी बहुत सारे हैं, तो आपको यहाँ पर लिमिटेड लिमिटेड चीज़ें ही बताई जाएंगी, लेकिन ऐसा कतई नहीं है कि यहाँ पर खत्म हो गई चीज़ें, ठीक है। तो आपको नोट्स में भी लिमिटेड चीज़ें दिखेंगी, हो सकता है गेट एलिमेंट बाय नेम ना दिखे, हो सकता है आपको क्वेरी सिलेक्टर ना दिखे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको लिमिटेड चीज़ें ही बताई जाएंगी, फिलहाल आपको यूज करना है, बस आपको यहाँ पर देखना है, उसका यूज करना है, ठीक है। तो फिलहाल आपको यूज वर्किंग प्रोसेस पता चल गया होगा कि अगर हम टैग नेम यानी कि क्लास नेम से सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर कौन सी वैल्यू देंगे, नेम का वैल्यू देंगे, यहाँ पर जो भी नेम का वैल्यू होगा। अब सपोज करो बीच में एक और हटा दूं मैं, यहाँ से नेम का वैल्यू मैं चेंज कर दूं तो ये जो स्पेन है वो अब नहीं आएगा। रिलोड करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर सब होगा, लेकिन देखिए ये जो स्पेन था ये सेलेक्ट नहीं हुआ। अब सेलेक्ट नहीं हुआ, हुआ कि नहीं हुआ ये कैसे पता चलेगा, इंस्पेक्ट करिए, कंसोल में जाइए, मैंने कंसोल नहीं कर रखा है तो एक बार कंसोल भी कर दीजिए इस चीज़ को फंक्शन के अंदर ही कंसोल डॉट लॉग करेंगे और यहाँ पर प्रिंट कर देंगे हम लोग, यानी कि जो हमारा टैग है उसको प्रिंट कर लीजिए, ठीक है। रिलोड करके टेस्टिंग करिए जरा, मैंने रिलोड किया और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर क्या आएगा, नोड लिस्ट हमारा, अच्छा यहाँ पर जीरो एच वन इस तरह से आया, वन आया, पी टैग आया, बट यहाँ पर स्ट्रॉन्ग टैग आया, लेबल आया, लेकिन वो जो स्पेन है वो नहीं आया। क्यों? क्योंकि उसकी जो नेम है वो मैच नहीं कर रही है यहाँ पर, ठीक है, इसलिए वो नहीं आएगा, तो उसको अवॉइड कर देगा वो, ठीक है। अब पेज में अगर आपके पास सौ जगह पे आपने सेम नेम दे दिया और नेम से सेलेक्ट करें तो सौ आपका सेलेक्ट हो जाएगा, वो पेज में कहीं पर भी नहीं होगा, कहीं पर भी होगा वो सेलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए स्पेन है और यहाँ पर देखिए एक और चीज नोटिस करिए, यहाँ पर अभी नोड लिस्ट लिख के आ रहा है, अभी तक क्या आ रहा था, html कलेक्शन आ रहा था, तो html कलेक्शन आए या नोड लिस्ट आए आपको कंफ्यूज नहीं होना। नोड का मतलब हो गया कि एलिमेंट, यानी कि H one, H two, H three, H five, image tag, ये सारा एलिमेंट नोड का मतलब हो गया, ठीक है। और लिस्ट का मतलब हो गया कोई लिस्ट, तो नोड और लिस्ट, नोड का मतलब एलिमेंट का लिस्ट, ठीक है, इस तरीके से समझिए इस चीज़ को। और html कलेक्शन का मतलब भी होगा कि html का कोई कलेक्शन, html का किसी तरह का कलेक्शन, चाहे एच वन हो, एच फाइव हो, एच टी हो, पी टैग हो, इस तरीके के कलेक्शन, ठीक है। नोड लिस्ट का मतलब हो गया कि नोड का लिस्ट, ठीक है। नोड का मतलब हो गया आपका एलिमेंट और लिस्ट का मतलब हो गया कलेक्शन, ठीक है, यानी कि किसी चीज़ का नोड का कलेक्शन, ठीक है। तो नोड का मतलब क्या हुआ, element, H one, P tag, इस तरीके के एलिमेंट, ठीक है। तो यहाँ पर अवॉइड क्या हुआ, स्पैन टैग, ठीक है। तो आगे हमें दो और सेलेक्टर पढ़ना है। अब फ्यूचर में इन्हीं दोनों, ये जो दो सेलेक्टर मैं पढ़ाने जा रहा हूँ ये बहुत ज़्यादा एलिजिबल हैं, सभी केसेस में ये वर्क कर जाएंगे आपके, किसी भी कोई भी तरह का केस होगा ये दो सेलेक्टर आपका वर्क कर जाएगा, किसी भी तरह का केस होगा। तो वो हम लोग आगे क्लास में पढ़ेंगे, अभी उस तरीके का सेलेक्टर हमने क्लास में नहीं पढ़ा है, तो फिलहाल हम जब क्लास में पढ़ लेंगे तो हम उसका यूज़ समझेंगे। फिलहाल आपको इतना समझना है आज के लिए, और इनका यूज़ समझना है कि जब भी आप यहाँ पर एलिमेंट्स होगा तो यहाँ पर ये समझिए कि एरे रिटर्न आएगा और यहाँ पर इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करके आपको डेटा असाइन करना है उनमें, ठीक है। तो एरे रिटर्न आएगा तो आपको क्या करना है, इंडेक्सिंग नंबर फॉलो करना है और इस तरीके से डेटा को असाइन करना है। आई होप आप लोग को समझ में आएगा दोस्तों। अगर आपको टास्क देखिए जो टास्क मिलेगा वो आपका डिस्क्रिप्शन में होगा, वहां से जाके डाउनलोड करेंगे। टास्क भी देख लीजिए जरा, तो टास्क यहाँ पर जाएंगे और मेरे पास यहाँ पर देखिए जे सिक्स इस तरीके से टास्क है यहाँ पर। सबसे पहले इसको पढ़ लेंगे, यानी कि जो इंस्ट्रक्शन आपको बताए गए यहाँ पर उसको फॉलो करेंगे। उसके बाद टास्क को ओपन करेंगे इस तरीके से। इसमें दो टास्क होगा, एक तो ये होगा, इस पर क्लिक करने पे आपका नाम आना चाहिए और डिज़ाइन आपका इससे बेटर होना चाहिए। जरूरी नहीं कि ऐसा भी कर सकते हैं आप, ठीक है, लेकिन आपका इससे बेटर होना चाहिए, इससे ख़राब नहीं होना चाहिए, ठीक। क्लिक करेंगे, कुछ है नहीं इसमें, दो लाइन का कोड है। उसके बाद दूसरा जो टास्क है उसको भी देखिए जरा, दूसरा वाला टास्क ओपन करेंगे इस तरीके से। सिर्फ आपको देखना है, सोर्स कोड आपको नहीं देखना है। अगर आप सोर्स कोड देखते हो ये समझिए कि आप अपना ही नुकसान करो, मेरा नुकसान उसमें कुछ नहीं होगा। देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका नाम आना चाहिए। पहले तो माई नेम इज इस तरह से, और उसके बाद जस्ट फॉर कोड, यानी कि आपका नाम आना चाहिए। यहाँ पर लिखा हुआ click on button step by step. तो सबसे पहले आपको इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाना है। पहले ही अगर आप JavaScript पर कोड करने लगोगे तो नहीं कर पाओगे, इसलिए आपको पहले स्ट्रक्चर बना लेना है, उसके बाद क्लिक करना है स्टेप बाय स्टेप, इस तरह से क्लिक करते जाएंगे और डेटा आता जाएगा, ठीक है। तो आई होप आप लोग को टास्क भी समझ में आएगा दोस्तों। अगर टास्क नहीं समझ में आ रहा है तो जरूर पूछ लेना, आपकी हेल्प कर दूंगा, लेकिन आपको कोड नहीं देखना है, आपको डिजाइनिंग का भी कोड अपने मन से ही करना है और JavaScript का भी कोड आपको अपने मन से ही करना है। अगर आप कोड देख के काम करोगे तो फिर आप सीख नहीं पाओगे। ये समझ लीजिए कि आप अपना ही नुकसान कर रहे हैं अगर आप कोड देख के काम कर रहे हैं। तो आपके पास अगर मैं हूँ, आप मुझसे पूछिए तभी तो आप समझ पाएंगे। अगर आप कोड देख के कर लेंगे, सपोज करो आपने कोड को कॉपी पेस्ट कर लिया तो आपके नुकसान हो जाएगा ना, इसमें आप ही का तो नुकसान होगा। और अगर आप कॉपी भी करोगे मेरा कोड तो मैं पकड़ लूंगा आपको, ठीक है। आप चाहें तो कॉपी करके देख सकते हैं, ठीक है। आपको अगर आपने कॉपी किया तो मैं आपको यहाँ पर पकड़ लूंगा कि आपने मेरा कोड यूज किया। आई होप आप लोग को समझ में होगा दोस्तों। अगर किसी को दिक्कत हुआ है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon.